नौवां प्रश्न है, समांतर चतुर्भुज ABCD के विकर्ण BD पर दो बिंदु P और Q इस प्रकार स्थित हैं कि DP बराबर BQ। ABCD यह एक समांतर चतुर्भुज है, इसका एक विकर्ण BD है। इस विकर्ण BD पर दो बिंदु P और Q इस प्रकार स्थित हैं कि ये वाली दूरी, ये जो BQ दूरी है वो DP के बराबर है। अब क्या कह रहा है कि आप सिद्ध कीजिए, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, एक एक को हम सिद्ध करेंगे। पहला क्या सिद्ध करना है, त्रिभुज APD सर्वांगसम त्रिभुज CQB। तो त्रिभुज APD ढूंढिए, त्रिभुज APD, APD ये वाला त्रिभुज, और एक दूसरा है CQB, CQB ये वाला त्रिभुज, ये दोनों सर्वांगसम करना है। तो चलिए पहले इसे करते हैं। चलिए पहला त्रिभुज APD व त्रिभुज CQB में BC बराबर है AD के, BC बराबर AD। कैसे? समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा है, समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा, और ये DP बराबर है BQ के, DP बराबर BQ, ये तो प्रश्न में दिया गया है, दिया है। और ये वाला कोण इसके बराबर है, इसको एक माने, इसको दो माने, तो कोण एक बराबर है कोण दो, कोण एक बराबर कोण दो। क्यों बराबर है देखिएगा, ये BC और AD समांतर हैं, समांतर चतुर्भुज है ये, तो ये इसकी सम्मुख भुजाएं हैं तो बराबर और समांतर होंगी। और ये तिर्यक रेखा है तो ये वाला कोण और ये वाला कोण एकांतर कोण है, तो एकांतर कोण बराबर होंगे, एकांतर अंतःकोण। तो इस तरह से ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए। त्रिभुज APD सर्वांगसम हो गया त्रिभुज CQB। कैसे? दो भुजाएं और एक मध्यस्थ कोण बराबर हैं, दो भुजा और एक मध्यस्थ कोण बराबर है। तो पहला आपका प्रूव्ड हो गया। अब चलिए दूसरा वाला, देखिएगा, ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है और दूसरा हमें क्या सिद्ध करना है कि ए पी बराबर सी क्यू। तो ए पी और सी क्यू को ढूंढिए। ए पी कहाँ है? ये वाला, और सी क्यू है ये वाला। तो जो त्रिभुज अभी सर्वांगसम किए हैं उन्हीं के ये संगत भाग हैं। तो ए पी बराबर हम सी क्यू लिख सकते हैं। ए पी बराबर सी क्यू कैसे? सी पी सी टी। इन्हीं दोनों त्रिभुजों के ये संगत भाग हैं। तो ये दोनों त्रिभुज जब सर्वांगसम है तो उनके संगत भाग भी बराबर होंगे। तो इस तरह से दूसरा भी सिद्ध हो गया। चलिए तीसरा वाला सिद्ध करते हैं। तीसरा क्या करना है? त्रिभुज ए क्यू बी, त्रिभुज ए क्यू बी ये वाला त्रिभुज, और कौन है? त्रिभुज C P D, C P D ये वाला त्रिभुज। इन दोनों को सर्वांगसम करना है। तो त्रिभुज ए क्यू बी व त्रिभुज सी पी डी, इसमें क्या चीज बराबर है? देखिएगा, ये वाली भुजा इसके बराबर है, ए बी बराबर है सी डी के, ए बी बराबर सी डी। क्यों? समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा है, समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा ए बी सी डी जो समांतर चतुर्भुज है उसी की सम्मुख भुजा है, तो सम्मुख भुजाएँ बराबर व समांतर हैं। तो ये भुजा इसके बराबर और ये वाली भुजा इसके बराबर, ये तो दिया गया है। डीपी बराबर बी क्यू, डीपी बराबर बी क्यू ये दिया है। और तीसरा क्या चीज बराबर है? तीसरा देखिए, ये वाला कोण इस वाले कोण के बराबर है। इसको मान लेते हैं तीन और इसको मानते हैं चार। क्यों बराबर है? ये देखिएगा, ये इसके समांतर है और ये तिर्यक रेखा है, तो ये और ये कोण है एकांतर कोण। तो कोण तीन बराबर है कोण चार, एकांतर कोण, एकांतर अंतः कोण। तो इस तरह से ये दोनों त्रिभुज भी सर्वांगसम हो गए। त्रिभुज ए क्यू बी सर्वांगसम हो गया त्रिभुज सी पी डी। कैसे? दो भुजाएँ और एक मध्यस्थ कोण बराबर हैं। तो तीसरा वाला भी सिद्ध हो गया। अब चलिए चौथा वाला। चौथा क्या सिद्ध करना है? ए क्यू बराबर सी पी, ए क्यू ये वाला और सी पी ये वाला। तो जो दोनों त्रिभुज अभी आपने सर्वांगसम किया है उसी के ये संगत भाग हैं। तो इस तरह से हम लिख सकते हैं ए क्यू बराबर C P. कैसे? ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हैं और ये दोनों उसी के संगत भाग हैं। तो यहाँ लिखेंगे सी पी सी टी, सर्वांगसम त्रिभुज के ये संगत भाग हैं। अब आइए पांचवा वाला सिद्ध करते हैं। पांचवा में हमें क्या सिद्ध करना है कि ए पी सी क्यू एक समांतर चतुर्भुज है। ए पी सी क्यू यह एक समांतर चतुर्भुज है। तो देखिएगा, हम जो दूसरा वाला यहाँ पे सिद्ध किए हैं इसको समीकरण एक मान लें और इसको समीकरण दो मान लें, जो चौथा में सिद्ध किया है इसको समीकरण दो मान लेते हैं। अब समीकरण एक एवं दो से, समीकरण एक एवं दो से, समीकरण एक में क्या दिया गया है? ए पी बराबर है सी क्यू के, और समीकरण दो में क्या है? ए क्यू बराबर है सी पी के। अब यहां आप चित्र में देखिए, ए पी बराबर सी क्यू, ए पी बराबर है सी क्यू के, ये सम्मुख भुजाएं हैं और बराबर हैं। दूसरा देखिए, ए क्यू बराबर सी पी, ए क्यू बराबर सी पी, ये भुजा इसके बराबर, ये वाली भुजा इसके बराबर। जब किसी चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं बराबर हों तो इससे सिद्ध होता है कि वह चतुर्भुज एक समांतर चतुर्भुज है, क्योंकि समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे अतः, अतः चतुर्भुज ए पी सी क्यू एक समांतर चतुर्भुज है, एक समांतर चतुर्भुज है।